कहानी शुरू होती है और हम देखते हैं कि वेरोनिका जो कि प्रेग्नेंट थी उसे अब एक कंपनी बारटॉक में लाया गया है, जहां कुछ डॉक्टर उसकी देखभाल कर रहे हैं। यहाँ कंपनी का मालिक बारटॉक भी आता है। वेरोनिका को बहुत ही ज्यादा दर्द हो रहा था। जब उसकी डिलीवरी होती है तो उसके अंदर से एक ककून निकलता है। इसे खोलने पर उसके अंदर से बेबी बाहर निकलता है जो कि एक इंसान था। कंपनी इस बच्चे का नाम मार्टिन रखती है। आगे हमें ग्यारह महीने बाद का scene दिखाया जाता है जहां हम डॉक्टर जैन को देखते हैं, जो बारटॉक को बताती है कि मार्टिन का विकास बहुत तेजी से हो रहा है और वो कुछ ही महीनों में काफी बढ़ गया है। वो आगे बताती है कि मार्टिन के अंदर म्यूटेशन की पावर है और वो बहुत इंटेलिजेंट है और तो और वो कभी नहीं सोता। ये सुनकर बारटॉक काफी शौक हो जाता है। फिर बारटॉक मार्टिन के पास जाकर उससे बातें करने लगता है। आगे मार्टिन ने छोटी एज में ही एक हेलमेट बना लिया था जिससे वो इंसेक्ट से बात कर पाए। सभी डॉक्टर उसे बाहर जाने से मना करते हैं, जिसकी वजह से मार्टिन अकेला रहता है। फिर मार्टिन डॉक्टर शेपर्ड के कंप्यूटर को हैक कर लेता है और अपने हेलमेट पहनकर जोन चार में आ जाता है, जहां उसे एक डॉग मिलता है। जिसके बाद मार्टिन उस डॉग को काफी पसंद करने लगता है। एक दिन मार्टिन अपना खाना बचाकर उस डॉग के लिए भी लेकर जाता है, लेकिन वो डॉग उसे वहां नहीं मिलता। फिर वो देखता है कि कुछ साइंटिस्ट उस डॉग को उसी टेलीपोर्ट होने वाली मशीन में ले जा रहे हैं। मार्टिन को पता नहीं होता कि ये उस डॉग के साथ क्या कर रहे हैं। अब साइंटिस्ट मशीन शुरू करते हैं। वो डॉग पहले बॉक्स से टेलीपोर्ट हो जाता है, लेकिन जैसे ही एक साइंटिस्ट दूसरे बॉक्स को खोलकर देखता है तो वो डॉग उस पर हमला कर देता है, क्योंकि वो डॉग अब नॉर्मल नहीं रहा था, बल्कि उसके अंदर के पार्ट्स बाहर निकले हुए थे, जो देखने में काफी अजीब लग रहा था। ये देखकर मार्टिन भी चिल्लाने लगता है। वो डॉग उस साइंटिस्ट का हाथ काट लेता है। आगे scene चेंज होता है और हम देखते हैं कि मार्टिन का पांचवा बर्थडे है और वो पांच साल की उम्र में ही बिल्कुल यंग लग रहा है। बारटॉक उसे उसके बर्थडे पर एक रूम देता है, जिसे देखकर मार्टिन काफी खुश होता है, यानी उसे अब एक बंद कमरे में नहीं रहना होगा। बारटॉक मार्टिन को अपनी कंपनी में एक जॉब भी ऑफर करने को कहता है। इसके बाद बारटॉक मार्टिन को उसी टेलीपोर्ट मशीन के पास ले आता है और एक सेब को टेलीपोर्ट करके दिखाता है, लेकिन वो ठीक से टेलीपोर्ट नहीं होता और खराब हो जाता है। अब बारटॉक मार्टिन से उसके पिता के बारे में बात करने लगता है और कहता है कि तुम्हारे पिता एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट थे, उनके मरने के बाद वो प्रोजेक्ट अधूरा रह गया। बारटॉक मार्टिन से उसके फादर के अधूरे काम को पूरा करने को कहता है और बारटॉक मार्टिन को उसके फादर की डी वी डी भी देता है। मार्टिन अपने फादर की डी वी डी को देखने लगता है। इसके बाद मार्टिन कंप्यूटर में कुछ चेंजेस करके अपने पास रखे एक टेलीफोन को टेलीपोर्ट वाली मशीन में रख देता है और वो टेलीफोन ठीक से टेलीपोर्ट हो जाता है। यह देखकर मार्टिन बहुत खुश होता है और लिविंग चीजों पर अपना एक्सपेरिमेंट करने का सोचता है। अगले दिन मार्टिन को बेथ मिलती है, जो कि इसी कंपनी में एक एम्प्लॉय थी। मार्टिन उसे बताता है कि वो सिर्फ पाँच साल का है और कभी सोता नहीं है। ये सुनकर बेथ बहुत शौक हो जाती है। बेथ को लगता है कि मार्टिन एक एम्प्लॉय है जो इस कंपनी में काम करता है। फिर मार्टिन बेथ के पास से उसका कैक्टस ले लेता है और उसे अपने एक्सपेरिमेंट में यूज करने को सोचता है। इसके बाद मार्टिन बेथ को भी अपनी लैब में ले आता है। मार्टिन उस कैक्टस को भी टेलीपोर्ट वाले बॉक्स में डाल देता है, लेकिन जैसे ही वो दूसरे बॉक्स में देखता है तो वो कैक्टस खराब हो चुका था। मार्टिन उसके लिए बेथ को सॉरी भी कहता है। मार्टिन आगे बताता है कि उसका कोई दोस्त नहीं है।
मार्टिन बेथ को उससे दोस्ती करने को कहता है और बेथ उससे दोस्ती करने को राजी हो जाती है। इधर जब डॉक्टर जैन मार्टिन का ब्लड निकालती है तो मार्टिन बताता है कि वो पिछली रात दो घंटे के लिए सोया था। इस पर सेफर्ड बताता है कि शायद तुम अपने प्रोजेक्ट्स में ज्यादा मेहनत कर रहे हो। तभी खून निकालते वक्त इंजेक्शन की सुई मार्टिन के हाथ में ही अंदर टूट जाती है। इसके बाद मार्टिन अपना खून निकलवाने से मना कर देता है। इसके बाद बेथ वो मार्टिन के साथ उसकी लैब में हेल्प करने लगती है। देखते ही देखते वो दोनों एक दूसरे के काफी करीब आने लगते हैं। एक दिन मार्टिन बेथ के यहाँ पार्टी में जाता है। वहाँ वो देखता है कि जिस डॉग से पहले वो प्यार करता था वो यहाँ पर कैद है और उसकी कंडीशन काफी खराब है। ये देखकर मार्टिन रोने लगता है और गुस्से में वहाँ से चला जाता है। मार्टिन उसी डॉग के पास आता है। पहले तो वो डॉग काफी गुस्से में रहता है, लेकिन जैसे ही मार्टिन उसके करीब आता है तो वो मार्टिन को पहचान लेता है। मार्टिन भी उसकी हालत देखकर बहुत उदास होता है। अब मार्टिन अपनी लैब में आकर उस मशीन के सिस्टम को ठीक करने लगता है। मार्टिन बेथ को भी अपनी लैब में बुला लेता है। इसके बाद वो यहाँ पर एक कैट को मशीन में टेलीपोर्ट करने का डिसाइड करता है। बेथ उसे ऐसा करने से मना करती है, लेकिन मार्टिन को अपने ऊपर काफी कॉन्फिडेंस था। मार्टिन उस कैट को सही तरह से टेलीपोर्ट कर देता है और ये देखकर बेथ काफी खुश होती है। अब रात को हम इन दोनों को एक साथ देखते हैं। दोनों इंटीमेट होते हैं और एंजॉय करते हैं। अब अगली सुबह को मार्टिन देखता है कि जहां कल उसके हाथ में सुई लगी थी वह इन्फेक्शन फैलने लगा है, लेकिन मार्टिन उस पर ज्यादा ध्यान नहीं देता। अगले दिन मार्टिन अपने सिस्टम में चेक करने लगता है कि वो अपनी म्यूटेशन की पावर को कैसे मिटाए। इस पर उसका कंप्यूटर इन्फॉर्म करता है कि अगर वो किसी हेल्दी इंसान को अपने साथ टेलीपोर्ट कर ले तो उसकी पावर से जा सकती है। फिर मार्टिन अपने हाथ पर देखता है कि वो इन्फेक्शन अब ज्यादा फैलने लगा है। सेफर्ड बताता है कि ये एक मामूली इन्फेक्शन है, लेकिन मार्टिन उससे कहता है कि ये कोई इन्फेक्शन नहीं है बल्कि इससे कहीं ज्यादा है। बार्टोक इनकी बातें सुन रहा होता है। डॉक्टर जैन बताती है कि मार्टिन की बॉडी ग्रो हो रही है और वो बदल रहा है। इसके बाद हम बेथ को देखते हैं जो मार्टिन के पास जाने की कोशिश करती है, लेकिन वो दरवाजा नहीं खुलता। तभी वहाँ का गार्ड स्कोर भी आता है। वो बेथ को किसी दूसरे प्रोजेक्ट पर काम करने का लेटर और एक डी वी डी देता है, यानी बार्टोक के कहने पर बेथ का ट्रांसफर कर दिया था। अब मार्टिन बेथ से कॉल करने की भी कोशिश करता है, लेकिन कंपनी उसकी कॉल को बेथ तक नहीं पहुंचाती। बेथ भी उसे कॉल लगाती है, लेकिन वो भी मार्टिन को कांटेक्ट नहीं कर पाती। इसके बाद मार्टिन अपने टेलीफोन में कुछ चेंजेस करके बेथ को कॉल लगा ही लेता है। बेथ मार्टिन को अपने ट्रांसफर के बारे में बताती है। बेथ आगे बताती है कि जो डी वी डी उसे मिली थी उसमें उस रात की video थी जब वो दोनों इंटीमेट हुए थे। ये बात सुनकर मार्टिन अपने कमरे में जाकर कैमरास को ढूंढने लगता है। वो अपने कमरे का सारा सामान तोड़ देता है। मार्टिन को कैमरा मिल जाता है और वो कैमरा को भी तोड़ देता है। ऐसा करते हुए दो वर्कर देख लेते हैं और बार्टोक के पास कॉल करके सब बता देते हैं। तभी मार्टिन उसी कमरे में आ जाता है जहाँ से उस पर नजर रखी जा रही थी। वो दोनों वहाँ से भाग जाते हैं। मार्टिन कंप्यूटर में देखता है कि बार्टोक बचपन से ही उस पर नजर रखे हुए था। वो अपने डैड की भी video देखता है जिसमें वो बताते हैं कि उनकी बॉडी में कैसे चेंजेस आए थे।
तभी वहाँ पर बार्टोक आ जाता है। बार्टोक यहाँ बताता है कि मार्टिन, तुम एक इंसानी क्रिएचर हो और तुम कभी ठीक नहीं हो सकते। यहाँ हम देखते हैं कि मार्टिन का चेहरा बदल रहा है। बार्टोक कहता है कि वो मार्टिन को क्रिएचर में बदलना चाहता है और क्रिएचर का यूज करके वो पूरी दुनिया पर अपना कंट्रोल करना चाहता है। ये सुनकर मार्टिन को बहुत बुरा लगता है क्योंकि वो बार्टोक से प्यार करता था। इसके बाद मार्टिन वहाँ से भागने लगता है। उसके पीछे सिक्योरिटी लग जाती है और उसे घेर लेती है, लेकिन स्कॉर्पियो उसे एक पंच मारता है और कहता है कि उसने उस video क्लिप को बहुत एंजॉय किया। यह सुनकर मार्टिन को बहुत गुस्सा आता है और वो वहाँ के गार्ड्स को पीट कर वहाँ से चला जाता है। बार्टोक अपने साइंटिस्ट से उस मशीन को शुरू करने को कहता है, लेकिन जब साइंटिस्ट उसे शुरू करते हैं तो सिस्टम एक मैजिक वर्ड मांगता है, यानी मार्टिन ने उस पर पासवर्ड लगा रखा था और उसके अलावा कोई उसे ओपन नहीं कर सकता था। अब मार्टिन वहाँ से भागता हुआ बैथ के घर आ जाता है। मार्टिन के चेहरे को देखकर बैथ कहती है कि तुम्हें मेडिसिन की जरूरत है, लेकिन मार्टिन उसे बताता है कि ये कोई बीमारी नहीं है। मार्टिन आगे बताता है कि बार्टोक मुझे बदलता हुआ देखना चाहता है, यानी एक क्रीचर मॉन्स्टर में बदलता हुआ। मार्टिन बैथ से उसकी हेल्प करने को कहता है। इधर स्कॉर्बी अपनी टीम के साथ मार्टिन को ढूंढता हुआ बैथ के घर आ जाता है, लेकिन वो उसे वहां नहीं मिलते। लेकिन बार्टोक उसे जल्दी से जल्दी ढूंढने को कहता है। इधर बैथ मार्टिन को एक कार में लेकर बोरांस के घर आ जाती है। बोरांस मार्टिन को देखकर शौक होता है क्योंकि वो भी सिर्फ पाँच साल का है और बिल्कुल यंग लग रहा है। बोरांस उसकी मदद करने से मना कर देता है और गेट को बंद कर लेता है, लेकिन मार्टिन दरवाजे का शीशा तोड़कर अंदर आ जाता है। मार्टिन उससे अपनी मदद मांगने को बोलता है और बताता है कि जब उसके डैड की मौत हुई थी तो बोरांस वहाँ मौजूद था। बोरांस यहाँ अपनी सफाई देने लगता है और कहता है कि जब तुम पैदा हुए तो तुम्हारी मॉम की मौत हो गई थी और तुम्हारे डैड ने मेरा हाथ पैर अपने थूक से गला दिए और मुझे अपाहिज बना दिया। बोरांस मार्टिन से उस मशीन का यूज करने को कहता है और बताता है कि तुम्हारे डैड ने भी ऐसा किया था। बोरांस उन्हें अपनी जीप भी दे देता है। इसके बाद बैथ उसे वहां से लेकर एक होटल में आ जाती है। काउंटर पर आकर वो रूम को कहने लगती है, लेकिन वहां पर टीवी में उन दोनों की न्यूज चल रही थी। फिर जैसे ही बैथ मार्टिन को बुलाने जाती है तो वो कार से दूर भागने लगता है, लेकिन बैथ उसे रोकती और कहती कि वो उसे छोड़कर नहीं जाएगी। इसके बाद दोनों रात को उसी होटल में रुकते हैं। रात को जब उसकी आंख खुलती है तो वो देखती है कि मार्टिन की बॉडी तेजी से बदल रही है। मार्टिन बैथ को उससे दूर जाने को कहता है क्योंकि वो नहीं चाहता कि बैथ को उसकी वजह से कोई परेशानी हो। बैथ उसकी हालत देखकर वहां से चली जाती है और रोने लगती है। बैथ रोते हुए बार्टोक को कॉल लगा देती है। सुबह को बार्टोक अपनी टीम के साथ आकर मार्टिन को देखता है। अब मार्टिन एक ककून में बदलता जा रहा था। बार्टोक उससे सिस्टम का पासवर्ड पूछता है, लेकिन मार्टिन उसे पासवर्ड नहीं बताता और बेहोश हो जाता है। इसके बाद बार्टोक मार्टिन को उसी कमरे में ले आता है जहां उसका जन्म हुआ था। मार्टिन यहाँ पर अब पूरी तरह एक ककून में बदल गया था। बार्टोक उसे क्रीचर में बदलते हुए देखकर thank you बोलता है। बैथ को भी ये लोग पकड़ लेते हैं। बैथ मार्टिन के बारे में उनसे पूछने लगती है, लेकिन वो उसे कुछ नहीं बताते। बार्टोक बैथ से उस मैजिक वर्ड यानी कि उस पासवर्ड के बारे में पूछने लगता है, लेकिन बैथ को पासवर्ड के बारे में कुछ भी पता नहीं था। इधर डॉक्टर जैन ककून में से फ्लूइड को टेस्ट के लिए निकालने लगती है। थोड़ी देर में वो ककून टूटने लगता है और उसके अंदर से एक क्रीचर बाहर निकलता है जो जैन पर हमला करके उसे मार डालता है। जब डॉक्टर सेफर्ड वहां कर देखता है तो उसे वहां पर जमीन पर खून पड़ा दिखता है और ऊपर जैन की लाश टंगी हुई दिखती है। सेफर्ड वहां से डरकर बाहर आ जाता है। सेफर्ड स्कॉर्बी को बताता है कि मार्टिन ककून से बाहर आ गया है और ये देखकर स्कॉर्बी भी डर जाता है। वो ये बात जाकर बार्टोक को बता देता है और कहता है कि जैन को उसने मार दिया है। इसके बाद बार्टोक वहाँ की सिक्योरिटी को अलर्ट कर देता है। फिर सिक्योरिटी मिलकर मार्टिन को ढूंढने लगती है। जब एक डॉग मार्टिन को ढूंढने जाता है तो वो उस क्रीचर को देखकर डर जाता है, लेकिन मार्टिन डॉग को कुछ नहीं करता क्योंकि उसे डॉग से प्यार था। अब डॉक्टर सेफर्ड जब वहां से जाने लगता है तभी मार्टिन वहां जाता है और उसे भी मार देता है। ये देखकर सी सी टी वी पर बैठा हुआ वर्कर बार्टोक को इन्फॉर्म करता है कि वो क्रीचर तुम्हारी तरफ ही आ रहा है। फिर बार्टोक अपने गेट को सील करवा देता है। इधर मार्टिन एक गार्ड के मुंह पर अपना थूक डालकर उसे बुरी तरह से मार देता है। दूसरी तरफ स्कॉर्बी मार्टिन को मारने को कहता है, लेकिन बार्टोक ऐसा करने से मना कर देता है क्योंकि वो मार्टिन पर एक्सपेरिमेंट करना चाहता था। इधर मार्टिन वहाँ की लाइट खराब कर देता है और ये देखकर बार्टोक लाइट को ठीक करने को तुरंत कहता है क्योंकि अब वो बुरी तरह से डरा हुआ था। तभी वहाँ मार्टिन भी आ जाता है। मार्टिन को देखकर स्कॉर्बी उस पर फायरिंग करने लगता है, लेकिन बार्टोक ऐसा करने से मना करता है। इसी बीच फायरिंग में स्कॉर्बी का एक साथी लिफ्ट के नीचे आकर बुरी तरह मारा जाता है। अब स्कॉर्बी गुस्से में अकेले ही मार्टिन को मारने चला जाता है, लेकिन मार्टिन उसके हाथ पर अपना फ्लूइड डालकर उसे जख्मी कर देता है। इसी बीच स्कॉर्बी साइंटिस्ट को मार्टिन समझकर उसे फायरिंग करके मार देता है। तभी पीछे से मार्टिन उसे पकड़ लेता है और उसकी बॉडी को तोड़ देता है। स्कॉर्बी की लाश देखकर बार्टोक उसके पास से गन ले लेता है और बैथ उसे ऐसा करने से मना करती है, लेकिन बार्टोक उसे धक्का दे देता है और मार्टिन पर गन एम करके उसे शूट कर देता है। इसके बाद मार्टिन नीचे जमीन पर गिर जाता है। जब बार्टोक मार्टिन के पास जाकर देखता है तो बार्टोक उसे मारने ही वाला होता है। तभी मार्टिन उसका हाथ पकड़ लेता है। बार्टोक को पकड़कर मार्टिन टेलीपोर्ट वाली मशीन के पास आ जाता है और अपना मैजिक वर्ड टाइप करता है। मार्टिन ने अपना मैजिक वर्ड डैड रखा था। मार्टिन बार्टोक को पकड़कर अपने साथ टेलीपोर्ट वाले बॉक्स में लेकर बैठ जाता है। मार्टिन बेथ से एंटर प्रेस करने को कहता है और बेथ एंटर का बटन प्रेस कर देती है। अब वो दोनों एक साथ दूसरे बॉक्स में टेलीपोर्ट हो जाते हैं। इसी बीच वहाँ बाकी की सिक्योरिटी भी आ जाती है। जब दूसरा बॉक्स खुलता है तो बेथ जाकर देखती है कि मार्टिन बिल्कुल ठीक है और नॉर्मल है, लेकिन बार्टोक की बॉडी ठीक नहीं थी। वो एक घिनौना क्रीचर बन गया था। आखिर में हम देखते कि बार्टोक जो कि अभी क्रीचर है उसे उसी सेल में बंद किया गया है जहाँ पहले मार्टिन का डॉग था। उसे वही डॉग फूड दिया जा रहा था। और इसी के साथ ही मूवी यहीं पर खत्म।